टाइगर जोया टाइगर 3 के साथ वापस आ गए हैं और इस बार वह दिवाली को धमाकेदार बनाने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं वहीं सिनेमा घरों में सलमान खान, कट्रिना कैफ और इमरान हाश्मी को देखने के लिए फैंस एकसाइट नजर आ रहे हैं इसका अंदाजा टाइगर की एडवांस वुकिंग देखकर लगाया जा सकता है जिसमें केवल 24 गंटे में 35,000 से ज्यादा टिकट की बिकरी हो चुकी है इसे देखने के बाद फैंस कह रहे हैं कि टाइगर थ्री सलमान खान की और पठान जवान के रिकॉर्ड तोड़ देगी और पहले ही दिन बंपर कमाई कर अपने नाम रिकॉर्ड बनाएगी खबरों की माने तो टाइगर थ्री ने बॉक्स ओफिस पर बहतरीन शुरुवात की है सलमान खान, कैटरेना कैफ और इमरान हाशमे के फिल 24 गंटे भी नहीं हुए कि अब तक 40,000 से ज्यादा टिकट बेच दिये गए हैं गौरतलब है कि ब्रमास ने 30 गंटों में 30,000 टिकट बेचे थे, फिल्म क्रिटिक्स तरुन आदर्स के अनुसार टाइगर थ्री ने जबर्जस शुरुवात की है, पी भी आर में 75,000 टिकटे भी की हैं, डिलाइट दिल्ली में 28,000 टिकटे भी की हैं, और प्रशाद में 1470 टिकट भी के हैं, हैदरबाद में अन्य संपतियां कुछी ही घंटों में औरेंज हो गई हैं, कल्पना कीजिए पूरी एडवांस बुकिंग अभी शुरू भी नहीं हुई है, लेकिन सल्मान का क्रेज साफ तोर पर दिख रहा है, वहीं बुक माई शो के आंकडों की म अन्य साफ च्छी है, अन्य स्टाइ।